दूसरा है संघात्मक राज्यों के लिए उपयुक्त होता है। संघात्मक राज्य जहां केंद्र और राज्य में शक्ति का विभाजन होता है। इसके लिए हम उदाहरण देखेंगे। भारत का उदाहरण हम देखते हैं 1919 का भारतीय शासन अधिनियम, जिसमें पहली बार द्वैध शासन को अपनाया गया था। द्वैध शासन में राज्यों को भी शक्तियां दी गई थी। गवर्नर जनरल है, मंत्री परिषद है, दोनों को अधिकार दिए गए थे कार्य करने के लिए। ये बात अलग है कि मंत्री परिषद जो थे उनके अधिकार थोड़े कम थे गवर्नर जनरल। फिर उसके बाद हम देखते हैं 1935 का भारतीय शासन अधिनियम। इसमें से भारत ने अपने संविधान में 80% जो अनुच्छेद है वो अपनाया है। तो आप भारत में देखिएगा 1919 से लेकर 1947 तक 1935 का अधिनियम क्यों बना? क्योंकि जाहिर सी बात है कि राज्यों ने मांग की होगी और उनकी मांग पूरी भी हुई होगी, इसलिए 1935 का एक्ट बना है। तो जहां कहीं भी संघात्मक शासन होगा वहां पर शक्ति का विभाजन होगा, और शक्ति का विभाजन होगा तो संविधान को लिखित और कठोर बनाना आवश्यक है। तीसरा, जनता के अधिकारों की रक्षा। कठोर संविधान का अधिकांश भाग लिखित होता है और इसी कारण जनता के अधिकारों की सुरक्षा का आश्वासन रहता है। शासन द्वारा जनता के अधिकारों का अपहरण किए जाने अथवा अधिकारों के संबंध में कोई विवाद उत्पन्न होने पर संविधान और न्यायालय का आश्रय लिया जा सकता है। जैसे हम उदाहरण देखते हैं भारत का अनुच्छेद 14 समता और विधि का समान संरक्षण। यहाँ पर प्रत्येक नागरिक को कानून का संरक्षण प्राप्त होगा। अगर वो व्यक्ति गरीब है, उसे न्याय चाहिए और गरीब होने की वजह से वो वकील नहीं रख सकता है, तो सरकार उसके लिए वकील की व्यवस्था करेगी और उस केस में जितने भी खर्च होंगे उस खर्च को सरकार ही वहन करेगी। तो इस प्रकार से हम देखें कि कठोर संविधान में नागरिकों को उनके अधिकारों की जो सुरक्षा की गारंटी मिलती है। चौथा, संविधान के सम्मान में वृद्धि।
कठोर संविधान निश्चित और स्थिर होने तथा देश के ज्ञानी और अनुभवी राजनीतिज्ञों की समिति द्वारा निर्मित होने के कारण इसके प्रति नागरिकों में सम्मान और विश्वास का भाव पाया जाता है। जैसे हम जिस चीज़ को देखते हैं उस पर विश्वास करते हैं। जैसे कि भगवान, जिसको कई लोग मूर्ति में देखते हैं तो उनको विश्वास होता है कि भगवान है और उसको मानते हैं, उसका पालन करते हैं, क्या होगा। उसी प्रकार से अन्य धर्मों में भी कई सारे विश्वास हैं, उनका मानना ईश्वर है और उसका, उस पर विश्वास करते हैं और उसका भय मानते हैं। उसी प्रकार से संविधान को बनाने वाले जो राजनीतिज्ञ थे, जो काफ़ी ज्ञानी थे, अनुभवी थे, उन्होंने सोचा कि हम संविधान को लिखेंगे और कठोर बनाएंगे, क्योंकि लिखा हुआ संविधान दिखता भी है तो इससे नागरिकों को विश्वास होगा और वो इसका पालन भी करेंगे। अगला जो है स्पष्टता व सुनिश्चितता। कठोर संविधान का निर्माण एक विशेष समय पर विशेष समिति के द्वारा विशेष वाद विवाद और विचार विमर्श के पश्चात किया जाता है तथा आवश्यक रूप से लिखित होने के कारण यह संविधान अधिक स्पष्ट व सुनिश्चित रहता है, जिसे सरलता से समझा जा सकता है। ऐसे संविधान के कई लाभ हो सकते हैं, जैसे पहला, सत्तारूढ़ दल स्वेच्छा से संविधान में अपने हित के अनुकूल परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। सत्तारूढ़ दल, जैसे कि आप देखिएगा, चीन है, रूस है और मैक्सिको है। यहाँ पर संविधान लिखा गया है, पर यहाँ पर एक ही पार्टी के जो नेता हैं उन्होंने क्या किया, अपने मन से संविधान में परिवर्तन किया है। तो यहाँ पर कठोरता नजर नहीं आ रही है, परिवर्तन उन्होंने कर लिया। पर आप भारत देखिए, ऑस्ट्रेलिया देखिए, अमेरिका देखिएगा, जब से ये देश आज़ाद हुए हैं यहाँ पर पूरे अनुशासन के साथ इन संविधान का पालन किया गया है। क्यों? क्योंकि स्पष्ट इसमें लिखा गया है कि सत्तारूढ़ दल जो है वो स्वेच्छा अनुसार अपने हितों के अनुसार इसमें परिवर्तन नहीं कर सकते। दूसरा जो इसमें कहा गया है कि सरकार के तीनों अंगों, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के क्षेत्राधिकार निश्चित होते हैं और विवाद की गुंजाइश नहीं होती है। जैसे कि भारत भारत बहुत अच्छा संविधान जिसमें स्पष्ट रूप से तीनों अंगों के कार्यों को, उनके क्षेत्राधिकार को बताया गया है, तो हमें न्यायपालिका के पास जाने की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती क्षेत्राधिकार को लेकर। तीसरा है, संविधान बहुसंख्यकों एवं अल्पसंख्यकों के हितों और अधिकारों की रक्षा करता है। देखिएगा, शोषण हमेशा बहुसंख्यक के द्वारा ही किया जाता है। तो ज़ाहिर सी बात है कि जो अल्पसंख्यक है उनके हितों की रक्षा करनी ज़रूरी है। तो जहाँ कहीं पर भी जो संविधान है वहाँ पर अल्पसंख्यकों के हितों के लिए प्रावधान वहाँ पर किया जाता है और भारत में सबसे ज़्यादा अच्छा प्रावधान किया गया है अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए। अब कठोर संविधान के दोष को देखते हैं। पहला दोष है राष्ट्र की प्रगति में बाधक। किसी राज्य का राजनीतिक जीवन सदैव एक सा नहीं रहता। समय के साथ साथ व्यक्ति, समाज और राज्य के जीवन में परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं। किसी राज्य के संविधान के लिए यह आवश्यक है कि वह परिस्थितियों के अनुकूल परिवर्तनशील हो, लेकिन कठोर संविधान में सरलता से परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। परिणाम इसका यह होता है कि वह राज्य की प्रगति में बाधक सिद्ध होता है। जैसे कि गार्नर ने कहा है, कठोर संविधान व्यक्ति के उज्जवल भविष्य एवं चतुर्मुखी विकास का ध्यान रखे बिना ही हमेशा के लिए एक ही नाप की पोशाक बना देने के समान है। तो हम इसको देखें, इस दोष को, तो ये दोष हमें प्रासंगिक नहीं लगता है कि अगर संविधान लिखित हो और कठोर हो तो वो राष्ट्र की प्रगति नहीं हो सकती है, हमें प्रासंगिक नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता? क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जितने भी देश हैं लगभग सभी ने लिखित संविधान को और कठोर संविधान को अपनाया है। यदि राष्ट्र की प्रगति में बाधक होता तो क्या ये देश लिखित संविधान को अपनाते? नहीं अपनाते। तो इतने सारे अलिखित संविधान में या लचीले संविधान में कितने देश हैं? गिन के तीन चार, ब्रिटेन, कनाडा, न्यूजीलैंड। और ये दोनों न्यूजीलैंड कनाडा जो थे वो ब्रिटिश से प्रभावित थे, ब्रिटेन से प्रभावित थे। तो दुनिया के इतने सारे देशों को अगर हम देखेंगे तो सभी ने लिखित और कठोर संविधान को ही अपनाया है और वो प्रगति कर रहे हैं, उनका विकास हो रहा है, उनके प्रगति के मार्ग पर कोई बाधा नहीं आ रही है। तो ये हमें प्रासंगिक नहीं लगता। दूसरा, क्रांति की संभावना।
जब बदली हुई सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक परिस्थितियों और आवश्यकता के अनुसार संविधान में परिवर्तन नहीं हो पाता तो जिससे जनता में असंतोष व्याप्त हो जाता है, जो क्रांति का कारण बनता है। लॉर्ड मैकाले के शब्दों में अगर हम कहें तो क्रांति का सबसे बड़ा कारण यह है कि राष्ट्र तो प्रगति करते रहते हैं, पर संविधान वहीं के वहीं स्थिर खड़े रहते हैं। यहाँ पर भी आप देखिएगा, क्रांति की जो संभावना है वो केवल कठोर संविधान में नहीं होती, वो लचीले संविधान में भी हो सकती है। जैसे अमेरिका का संविधान कठोर है, पर वहाँ भी क्रांति हुई है। ब्रिटेन का संविधान लचीला है, वहाँ भी क्रांति हुई है। दक्षिण अफ्रीका संविधान कठोर है, पर वहाँ पर भी क्रांति हुई है। अगर आप मध्य पूर्व के देशों को देखें तो वहाँ पर धर्म की वजह से क्रांतियाँ होती हैं, चाहे वहाँ का संविधान लचीला हो या कठोर हो, क्रांति होती है। तो हम ये देखते हैं जी, क्रांति जो है वो इस बात पर निर्भर करती है कि समय काल कैसा है, परिस्थितियाँ कैसी हैं, उन परिस्थितियों के ऊपर डिपेंड करता है कि उस देश में क्रांति होगी कि नहीं होगी। उसका कठोर संविधान से या लचीले संविधान से कोई लेना देना नहीं होता है। तीसरा, अधिकारों की रक्षा संभव नहीं। नागरिकों के अधिकारों की रक्षा के लिए कठोर संविधान की आवश्यकता नहीं है। ब्रिटेन का संविधान लचीला होते हुए भी वहाँ के नागरिकों के अधिकार अधिक सुरक्षित हैं, क्योंकि ब्रिटेन के नागरिक जागरूक हैं। दूसरी तरफ एशिया व अफ्रीका में अनेक देशों में जहाँ कठोर संविधान है, फिर भी वहाँ नागरिकों के अधिकार वास्तव में नहीं हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो ब्रिटेन है वो कई सौ सालों से शासन करते आया है। ब्रिटेन ने दूसरों का शोषण किया है। ब्रिटेन के नागरिक जागरूक हैं, इसलिए उन्होंने अपने अधिकारों को लिखना ज़रूरी नहीं समझा और लचीला बनाया है। लेकिन ब्रिटेन का उदाहरण हम बाकी सारी दुनिया पर यह लागू नहीं होता। जहाँ पर शोषण हुए हैं, जहाँ पर अत्याचार हुए हैं, वहाँ पर अधिकारों को लिखना और उसे कठोर बनाना भी ज़रूरी है।
यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि मध्य पूर्व के देशों में देखिएगा, मध्य पूर्व के देशों में जहाँ लिखा गया है संविधान, इसके बावजूद भी वहाँ के नागरिकों को अधिकार नहीं मिल पाते। तो ना लिखा जाए तो लोग तो टैंक पकड़ के घूमने लग जाएंगे, रोड पर निकलना शुरू कर देंगे। तो जहाँ पर शोषण हुआ, जहाँ पर अत्याचार हुआ, वहाँ पर अधिकार लिखना और कठोर बनाना भी जरूरी है। जैसे कि दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका में कालों के साथ बहुत शोषण हुआ है, इस वजह से उन्होंने अपने अधिकार को सुरक्षित करने के लिए उसे कठोर बनाया है। तो सिर्फ अकेला ब्रिटेन के उदाहरण को हम पूरी दुनिया पर लागू नहीं कर सकते। अमेरिका जो दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश है, जब उसने अपने संविधान को लिखा और कठोर बनाया है, तो आप ये मान लीजिएगा कि कठोर संविधान से नागरिकों के अधिकारों की रक्षा होती है। अगला, संकट काल के लिए अनुपयुक्त। इसका जीवंत जो उदाहरण है वो अमेरिका है। अमेरिका में, अमेरिका का जो राष्ट्रपति है, बिना सीनेट के अनुमति के किसी भी देश के साथ वो युद्ध नहीं कर सकता। उसे युद्ध करने के लिए सीनेट की अनुमति लेनी आवश्यक है। ब्रिटेन, अमेरिका का राष्ट्रपति अगर दूसरे देशों से संधि और समझौता भी करता है तो उसके लिए भी उसको सीनेट की अनुमति लेनी आवश्यक होती है। अमेरिका में जो सीनेट है, या हम कह सकते हैं कांग्रेस जो है, वो दुनिया का सबसे ज़्यादा शक्तिशाली द्वितीय सदन है। हमारे राज्यसभा के जैसा नहीं है, राज्यसभा से कई गुना ज़्यादा उसके पास शक्ति है। भारत में देखिए कई सारे जो मामले हैं, जैसे कि हम देखेंगे हिंद महासागर में चीन का जो प्रभाव है, या पाकिस्तान का मुद्दा है, या कश्मीर का मुद्दा है, या 370, ऐसे कई सारे जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, उसके लिए संसद ही अनिवार्य है, संसद ही उसको डिसाइड कर सकती है। अगला, न्यायालयों का अनावश्यक हस्तक्षेप। कठोर संविधान में सरकार के तीनों अंगों में न्यायपालिका सर्वोच्च होती है, क्योंकि संविधान की व्याख्या करना उसी के हाथों में आ जाता है तथा न्यायपालिका को पूर्ण अधिकार होता है कि व्यवस्थापिका द्वारा निर्मित किए किसी भी कानून को संविधान के विरुद्ध कहकर अवैध या गैर कानूनी घोषित कर सकते हैं। आलोचकों का कहना है कि न्यायपालिका के पास इतनी शक्ति नहीं होनी चाहिए जिसके बल पर वे प्रजातंत्र जनप्रतिनिधियों द्वारा बनाए गए कानून को अवैध घोषित कर सके। न्यायपालिका का यह अधिकार जन आकांक्षाओं की अवहेलना करते हुए उसे सर्वोच्च और सर्वाधिकारी बना देता है। इसलिए अमेरिका के संबंध में यह कहा जा सकता है कि वहाँ उच्चतम न्यायालय ही संविधान है। संविधान संविधान में हम देखें कि न्यायपालिका जो है संविधान की व्याख्या करती है, संविधान की रक्षा करने की जो ज़िम्मेदारी होती है वो न्यायपालिका की होती है। न्यायपालिका जो है वो भावनाओं पर नहीं चलती, न्यायपालिका तथ्यों पर चलती है। जैसे कि भारत में 370 को हटाया गया, अगर वो संसद की सही प्रक्रिया को फॉलो करते हुए अगर नहीं हटाया जाता तो न्यायपालिका इस संशोधन को अवैध घोषित कर देती। इसका मतलब ये नहीं है कि न्यायपालिका महत्वपूर्ण नहीं है या अनुचित हस्तक्षेप करती है, ऐसा नहीं है, क्योंकि न्यायपालिका संविधान के अनुसार चलती है, संविधान में लिखी गई बातों के अनुसार वो चलती है। जैसे कि उत्तर पूर्व के राज्यों में विकास कार्य करने के लिए या विकास योजनाओं के लिए पर्यावरण का ह्रास हो रहा है, तो वहाँ पर हरित न्यायाधिकरण है, वहाँ पर कई सारे पीआईएल डाले गए हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो न्यायपालिका जो है वो संविधान की रक्षा करती है और संविधान के अनुसार चलती है, इसलिए वो अनावश्यक रूप से हस्तक्षेप भी करती है। हमने कठोर और लचीला संविधान दोनों पढ़ा है। इसका निष्कर्ष ये है कि संविधान कठोर हो या लचीला हो, वो उस देश की परिस्थिति के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे कि ब्रिटेन लचीला संविधान है, पर वहाँ की परिस्थितियों को अगर हम देखें तो वहाँ कभी भी अस्थिरता नहीं आई है, वहाँ पर उनके नागरिकों के अधिकार सुरक्षित हैं। अमेरिका कठोर संविधान है, कठोर संविधान इसलिए है क्योंकि वहाँ की परिस्थिति के अनुसार उसने कठोर बनाया है, वहाँ पर भी नागरिकों के अधिकार सुरक्षित हैं। अमेरिका भी आगे बढ़ रहा है, प्रगति कर रहा है, तरक्की की ओर है।
दोनों संविधान, कठोर और लचीला, दोनों अपनी अपनी जगह सही हैं। इसका सबसे सुंदर जो उदाहरण है वो भारत का संविधान है। भारत का जो संविधान है वो लचीला भी है और कठोर भी है। कई सारे जो संशोधन है वो साधारण बहुमत के आधार पर होते हैं, जैसे किसी क्षेत्र का नाम बदलना हो या भारत में विलय करना हो या भारत के क्षेत्र को दूसरे देश को देना हो, ये अगर हमें करना हो तो साधारण बहुमत के अनुसार कर सकते हैं। और मौलिक अधिकार में संशोधन करना है, नीति निर्देशक तत्व में संशोधन करना है, इसके लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है जो कि कठोर है। और यदि राष्ट्रपति, राज्यपाल, न्यायपालिका से संबंधित अगर कोई संशोधन करना है तो विशेष बहुमत के साथ साथ आधे राज्यों की सहमति आवश्यक होती है। तो भारत ने लचीला और कठोर दोनों रूप अपनाया है संविधान का, चाहे संविधान कठोर हो या लचीला हो, ये उस देश की परिस्थिति के ऊपर निर्भर करता है और दोनों ही संविधान अच्छे हैं। लिखित और अलिखित संविधान में अंतर। लिखित संविधान निर्मित होते हैं पर अलिखित संविधान विकसित होते हैं। लिखित संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया जाता है, जबकि अलिखित संविधान परंपरा व रीति रिवाज या अभी समय पर आधारित होते हैं। लिखित संविधान स्पष्ट व निश्चित होते हैं, जबकि अलिखित संविधान अस्पष्ट और अनिश्चित होते हैं। लिखित संविधान कठोर होते हैं, जबकि अलिखित संविधान लचीला होता है। लिखित संविधान में शासन की निरंकुशता का भय नहीं रहता, जबकि अलिखित संविधान में शासन की निरंकुशता का भय रहता है। लिखित संविधान में क्रांति का भय रहता है, जबकि अलिखित संविधान में क्रांति का भय नहीं रहता। लिखित संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त नहीं है, जबकि अलिखित संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त है। लिखित संविधान संघात्मक शासन के लिए उपयुक्त है, जबकि अलिखित संविधान संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त है। लिखित संविधान का सर्वोत्तम उदाहरण अमेरिका है और अलिखित संविधान का सर्वोत्तम उदाहरण ब्रिटेन है।
दूसरा अंतर हम देखते हैं लचीले और कठोर संविधान में अंतर। लचीला संविधान अलिखित होता है, जबकि कठोर संविधान लिखित होता है। लचीले संविधान में संशोधन की प्रक्रिया सरल होती है, जबकि कठोर संविधान में संशोधन की प्रक्रिया जटिल होती है। लचीले संविधान साधारण कानून तथा संवैधानिक कानून में अंतर नहीं किया जाता, जबकि कठोर संविधान में साधारण कानून और संवैधानिक कानूनों में अंतर किया जाता है। लचीले संविधान राष्ट्रीय विकास और प्रगति में सहायक होते हैं, जबकि कठोर संविधान राष्ट्रीय विकास और प्रगति में सहायक नहीं होते हैं, क्योंकि संविधान में संशोधन समय के अनुसार होना कठिन होता है। लचीला संविधान संकट काल के लिए उपयुक्त होता है, जबकि कठोर संविधान संकट काल के लिए अनुपयुक्त होता है। लचीला संविधान संघात्मक शासन के लिए अनुपयुक्त होता है, जबकि कठोर संविधान संघात्मक शासन के लिए उपयुक्त होता है। लचीले संविधान में क्रांति की संभावना नहीं रहती, क्योंकि समय के अनुसार संविधान में परिवर्तन किया जाता है। कठोर संविधान क्रांति की संविधान संभावना बनी रहती है। लचीले संविधान में संशोधन करने का अधिकार संसद अथवा व्यवस्थापिका को होता है, जबकि कठोर संविधान में संशोधन करने के लिए संसद के से उच्चतर एक संस्था की आवश्यकता होती है। लचीले संविधान में संसद की शक्ति असीमित होती है, संसद की स्थिति सर्वोच्च होती है, जबकि कठोर संविधान में संसद की शक्तियां संविधान द्वारा सीमित कर दी जाती है, संविधान को सर्वोच्चता दी जाती है। हमने संविधान पढ़ा। अब सामान्य रूप से विविध संविधानों के अध्ययन के आधार पर हम एक अच्छा या आदर्श संविधान किसे माना जाता है उसे देखते हैं। संक्षिप्तता को ये माना गया है कि वो आदर्श संविधान के लक्षण है। संक्षिप्तता विद्वानों का मत है कि संविधान जितना ही सूक्ष्म हो उतना ही अच्छा है। संविधान के अंतर्गत केवल शासन से संबंधित मुख्य बातों का ही वर्णन होना चाहिए।
दिन प्रतिदिन के राजनीतिक जीवन से संबंधित सामान्य बातों का विस्तार से वर्णन नहीं होना चाहिए। अमेरिकी संविधान संक्षिप्त संविधान का श्रेष्ठ उदाहरण है। अमेरिका के संविधान को श्रेष्ठ कहा जा रहा है। अमेरिका के संविधान में केवल सात अनुच्छेद हैं। तो क्या भारत का संविधान आदर्श नहीं है? अमेरिका को अगर हम आदर्श मानते हैं उनके संविधान को, तो अमेरिका में केंद्र और राज्य के बीच हर दिन विवाद होते हैं और न्यायपालिका के पास वो केसेस जाते हैं। भारत में, भारत का संविधान संक्षिप्त नहीं है, उसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। अगर हम संशोधन को भी अगर इसमें जोड़ें तो 400 से भी अधिक है। तो भारत का संविधान तो संक्षिप्त नहीं है, तो क्या भारत का संविधान आदर्श नहीं है? भारत का संविधान भी आदर्श है, क्योंकि भारत के संविधान में जो कंटेंट है वो बहुत अच्छे हैं और अपने कंटेंट की वजह से भारत का संविधान है वो आदर्श है। और भी जो देश है जैसे जर्मनी 141 अनुच्छेद हैं और दक्षिण अफ्रीका 244, ऑस्ट्रेलिया 128, ये सब व्यापक हैं, संक्षिप्त नहीं है और यहाँ की राज व्यवस्था शांतिपूर्वक चल रही है। तो सिर्फ संक्षिप्त होना ही आदर्श संविधान नहीं है, कंटेंट भी अच्छे होने चाहिए। तो हम संक्षिप्तता के आधार पर नहीं कह सकते कि वो आदर्श संविधान के लक्षण है। दूसरा, व्यापकता। संविधान की व्यापकता का अर्थ यह है कि उसमें सभी मौलिक महत्व की बातों का समावेश होना चाहिए। उदाहरण के लिए सरकार के संगठन, सरकार के अंगों के अधिकार व कर्तव्य, उनके पारस्परिक संबंध, शासन के आधारभूत सिद्धांतों एवं नियमों का ही व्यापकता पूर्वक वर्णन होना चाहिए। इससे सरकार के विभिन्न अंगों के बीच बेकार के विवाद नहीं होते। तो यहाँ पर हम देखेंगे व्यापक संविधान में भारत का संविधान हम देखेंगे, भारत का संविधान व्यापक है जिसमें हर एक बातों का वर्णन उसमें किया गया है। भारत के संविधान में हम देखेंगे कि निर्वाचन जो आयोग है उसका भी उल्लेख संविधान में किया गया है। निर्वाचन जो है लोकतंत्र का प्राण होता है और इसलिए भारत के संविधान में उसका उल्लेख किया गया और कम से कम छह जो अनुच्छेद है वो निर्वाचन से, निर्वाचन आयोग से संबंधित हैं। जबकि आप अमेरिका का संविधान देखेंगे तो केवल सात ही अनुच्छेद और हमारे यहाँ निर्वाचन आयोग के लिए, निर्वाचन के लिए ही केवल छह अनुच्छेद दिए गए हैं। व्यापक संविधान में मौलिक अधिकारों का भी उल्लेख किया जाना चाहिए। तो भारत है, जर्मनी है, दक्षिण अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ के संविधानों में नागरिकों के अधिकारों को 15 से 20 भागों में कम से कम दिया गया है अधिकारों को। यहाँ पर जो केंद्र और राज्य के जो विवाद हैं वो ज़्यादा नहीं होते, बहुत कम होते हैं। तो व्यापक जो संविधान है इसको हम एक आदर्श संविधान के रूप में देख सकते हैं। तीसरा, स्पष्ट और निश्चितता। संविधान का मुख्य गुण उसकी स्पष्टता व निश्चितता है। संविधान की भाषा स्पष्ट और निश्चित होने पर न केवल लोगों को संविधान समझने में आसानी होती है, वरन सरकार के विभिन्न अंग उसे समझकर उसके अनुसार आचरण कर सकते हैं। फलस्वरूप राष्ट्र के विकास में सहायता मिलती है। संविधान की स्पष्टता व निश्चितता के लिए लिखित संविधान को ही अपनाना उचित माना जाता है। संविधान में स्पष्ट उल्लेख का होना जरूरी है। ब्रिटेन, जिसने दुनिया पर राज किया, कई सारे उपनिवेश बनाए, किस आधार पर बनाए? उन्होंने लिखा नहीं था, इसलिए मनमाने तरीके से उन्होंने शासन किया। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बहुत सारे देश आज़ाद हुए और सबसे ज़्यादा ब्रिटिश उपनिवेश आज़ाद हुए। वो तो इतने सालों से, 200-300 सालों तक शासित होते आ रहे हैं ब्रिटेन से। ब्रिटेन का उन पर प्रभाव भी था, वो भी जानते थे कि अलिखित संविधान के आधार पर वो शासन कर रहे हैं। तो उन्होंने क्यों लिखित संविधान को अपनाया, अलिखित संविधान को क्यों नहीं अपनाया? क्योंकि उन्होंने देखा कि अलिखित संविधान होने की वजह से जो राज्य है वो मनमाना आचरण करती है, मनमाने तरीके से शासन करती है और उपनिवेश भी बनाती है।
लिखा ना होने की वजह से शोषण और अत्याचार की संभावनाएँ भी बहुत होती है। इसलिए द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जितने भी देश आज़ाद हुए, खास तौर पर ब्रिटिश उपनिवेश जो आज़ाद हुए, उन्होंने अपने संविधान को लिखना ज़रूरी समझा, स्पष्ट उल्लेख करना ज़रूरी समझा। क्यों? क्योंकि वो शोषण के शिकार थे और वो नहीं चाहते थे। और दूसरी बात यह है कि राजनीतिक अस्थिरता बहुत थी, तो स्थिरता लाने के लिए, शोषण से बचाने के लिए संविधान को लिखना ज़रूरी उन्होंने समझा। चौथा, नागरिकों के अधिकारों की घोषणा। संविधान में ही नागरिकों के मौलिक अधिकारों का उल्लेख होने से नागरिकों के हित और स्वतंत्रता अधिक सुरक्षित हो जाते हैं और व्यवस्थापिका एवं कार्यपालिका नागरिकों के अधिकारों के साथ अनावश्यक छेड़छाड़ नहीं कर सकते। संविधान में इन अधिकारों की रक्षा की गारंटी होनी चाहिए। भारत व अमेरिका आदि देशों ने संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन तो किया गया है, साथ में सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय भी इनकी रक्षा करते हैं। वर्तमान समय में नागरिकों के मौलिक अधिकारों के साथ-साथ मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख संविधान में किया जाना चाहिए। यहाँ हम देखेंगे कि अधिकार जो है व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लिखित संविधान होता है, कठोर संविधान होता है, उससे नागरिकों के अधिकार ज़्यादा सुरक्षित होते हैं। कैसे? जैसे जर्मनी, जर्मनी का जब आप संविधान देखेंगे तो उनके संविधान का जो पहला जो भाग है वो अधिकारों से संबंधित है। तो प्रश्न यहाँ पर ये उठता है कि जर्मन ने अपने संविधान में पहला ही भाग अधिकारों से संबंधित क्यों रखा? क्यों? क्योंकि उन्होंने हिटलर के तानाशाह और हिटलर के अत्याचार से वो काफ़ी वाकिफ थे, तो वो नहीं चाहते थे कि कोई सरकार जब आए तो नागरिकों पर अत्याचार करे, उसका शोषण करे, तानाशाह करे, इसलिए उन्होंने अधिकार को अपने संविधान में पहला स्थान दिया। जबकि भारत में पहला भाग है वो राज्य से संबंधित है। हमारे देश में भी हमें मौलिक अधिकार मिले हैं और हमारे मौलिक अधिकार के साथ युक्ति युक्त निर्बंधन किए गए हैं। जैसे कि आपको अभिव्यक्ति की आज़ादी है, पर आप देश विरोधी बातें आप नहीं कर सकते। तो भारत में और अमेरिका में सकारात्मक स्वतंत्रता मिली है। आपके अधिकारों से किसी दूसरे व्यक्ति के जीवन को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो अधिकार जो है उसका उल्लेख संविधान में होना जरूरी है।
पांचवा, न्यायपालिका की स्वतंत्रता। एक अच्छे संविधान के अंतर्गत एक स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की स्थापना की जानी चाहिए, जो व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के नियंत्रण से मुक्त हो। नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा, स्वतंत्रता की रक्षा, सरकार के विभिन्न अंगों के कार्यों की वैधता की जांच करके संविधान की सर्वोच्चता को बनाए रखने के लिए स्वतंत्र व निष्पक्ष न्यायपालिका का होना आवश्यक है। न्याय की जो अवधारणा है वो शोषण से ही आरंभ होती है। शोषण जहाँ पर हो रहा है वहाँ पर सामाजिक न्याय की आवश्यकता है, प्राकृतिक न्याय की आवश्यकता है, तो न्याय करेगा कौन? इसके लिए एक न्यायपालिका होनी चाहिए। राज्य जो है शक्ति का ही प्रयोग करता है और वो शक्ति का प्रयोग जब करता है तो वो अनुचित ही होता है। तो न्यायपालिका राज्य की शक्ति को अनुचित प्रयोग करने से रोकती है। न्यायपालिका संविधान की रक्षा करती है और संविधान की व्याख्या भी करती है। अगर हम भारत और अमेरिका के संविधान को देखें तो देश जो है संविधान के अनुसार चलता है और संविधान की रक्षा की जो जिम्मेदारी है वो न्यायपालिका की होती है, इसलिए न्यायपालिका निष्पक्ष होनी चाहिए। दूसरी बात, नागरिकों के जो मौलिक अधिकार होने उनके इम्पोर्टेंट है, पर उससे भी ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि उन अधिकारों की रक्षा भी होनी चाहिए। तो इनकी रक्षा कौन करेगा? न्यायपालिका ही नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है, इसलिए न्यायपालिका को स्वतंत्र और निष्पक्ष होना जरूरी है। अगर हम अमेरिका को देखें तो अमेरिका का फेडरल कोर्ट जो है वो बहुत शक्तिशाली है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय से भी ज़्यादा शक्ति अमेरिका के फेडरल कोर्ट के पास होता है। तो एक आदर्श संविधान का लक्षण ये है कि वहाँ स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका होनी चाहिए। छठवां है परिवर्तनशीलता। मनुष्य एक विकासशील प्राणी है, अतः उसके सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिस्थितियों में परिवर्तन होने के साथ-साथ संविधान में भी उचित परिवर्तन होना आवश्यक है। अच्छे संविधान में परिवर्तनशीलता का गुण होना आवश्यक है। वहीं वह इतना भी अधिक परिवर्तनशील नहीं होना चाहिए कि बार-बार मनचाहे तरीके से उसमें मौलिक सिद्धांतों में हेरफेर या परिवर्तन किया जा सके। एक अच्छे संविधान में स्थायित्व और परिवर्तनशीलता के बीच एक उचित समन्वय या सामंजस्य स्थापित किया जाना चाहिए। इसका हम उदाहरण देख सकते हैं चीन से। चीन में एक दल और एक पार्टी का शासन चलता है, इसलिए वो मनमाने तरीके से अपनी इच्छा अनुसार, अपने स्वार्थ के अनुसार संविधान में परिवर्तन कर देते हैं। जैसे चीन का संविधान चार बार बनाया गया है, चारों बार उन्होंने संविधान में परिवर्तन किया। मौलिक सिद्धांतों से भी वो हेरफेर करते हैं। चीन का जो जन्म हुआ है समाजवाद के आधार पर हुआ है, पर धीरे-धीरे ये समाजवाद पूंजीवाद की ओर बढ़ते जा रहा है। कठोरता देखेंगे अगर हम समय और परिस्थिति के अनुसार हमें संविधान में भी परिवर्तन करते रहना चाहिए। जैसे कि अमेरिका, अमेरिका का संविधान इतना ज़्यादा कठोर है कि मात्र जब से संविधान बना है 1776 से मात्र 27 ही संशोधन हुए हैं अमेरिका में। तो समय परिस्थिति तो वहाँ भी बदल रही है, पर संविधान नहीं बदल रहा है। क्यों नहीं बदल रहा है? क्योंकि संविधान कठोर है। इसलिए संविधान लचीला और कठोर दोनों होना चाहिए। जैसे कि भारत का संविधान, भारत का संविधान कठोर और लचीला दोनों है। जब भी भारत को लगा कि इसे परिवर्तन करने चाहिए, उसने परिवर्तन किया, और भारत को लगा कि ये परिवर्तन नहीं होने चाहिए तो उसने नहीं भी किए। जैसे भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत की जो अर्थव्यवस्था थी काफ़ी जर्जर थी। भारत शक्तिशाली बन सकता था या बन सकता है। भारत के आगे अगर हम अमेरिका, रूस, बड़े-बड़े देशों को देखें तो उनके पास क्षेत्रफल भी बहुत था और रिसोर्सेज भी बहुत थे। भारत के अंदर क्षमता है कि वो आगे बढ़ सकता है, इनको टक्कर दे सकता है, पर समस्या ये थी कि भारत के पास रिसोर्स थोड़े कम थे। भारत के संविधान में शुरुआत में संपत्ति का जो अधिकार है उसे मौलिक अधिकार बनाया गया। अब भारत को उन्नति करनी है, अर्थव्यवस्था को ऊंचा उठाना है, महाशक्ति बननी है, तो ऐसे में भारत ने संपत्ति के अधिकार को संशोधन करके उसको कानूनी अधिकार बना दिया। तो भारत ने अपनी समय और परिस्थिति के अनुसार उस अधिकार में परिवर्तन किया। तो कहने का तात्पर्य यह है कि समाज बदल रहा है, परिवर्तन हो रहा है, आर्थिक कंडीशन बदल रही है, तो संविधान में भी परिवर्तन होना चाहिए, लेकिन इतना परिवर्तन नहीं कि मूल सिद्धांतों को ही बदल डाले। तो सबसे अच्छा उदाहरण इसका भारत है।
अगला है आपातकालीन व्यवस्था। संकटकालीन स्थिति तो आती ही है, पहले भी आती थी, अब भी आती है। सभी देशों ने आक्रमण को देखा है, हिंसा को देखा है, तो इन आक्रमण और हिंसा से निपटने के लिए स्पष्ट रूप से आपात उपबंध होने चाहिए। जैसे कि भारत, भारत में चाहे वो राष्ट्रीय आपात हो उसके लिए उपबंध किया गया है, चाहे राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल हो उसके लिए उपबंध है, अगर वित्तीय आपात आ जाए उसके लिए वो उपबंध किया जाए, चाहे संकट की स्थिति जैसे भी हो उससे निपटने के लिए हमारे पास उपबंध स्पष्ट रूप से उल्लेखित है। आठवां, देश की परिस्थितियों के अनुकूल एक अच्छा संविधान वह है जो देश की परिस्थितियों के अनुकूल हो, जो राष्ट्र विकास में सहायक हो। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटिश जो थे कैदियों को ऑस्ट्रेलिया में भेज देते थे, वो कैदी ही रिहा होकर उन्होंने ऑस्ट्रेलिया का निर्माण किया और उन्होंने अपने संविधान में अधिकार का उल्लेख नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उनको शोषण नहीं हुआ है, उन्होंने खुद अपने अपने देश को बनाया है, संविधान लिखा है, तो उन्हें अधिकारों की आवश्यकता नहीं हुई कि हम उसको लिखें। पर जर्मनी को देखें आप उदाहरण में, जर्मनी के संविधान में पहले ही भाग में उन्होंने अधिकार का उल्लेख किया है। क्यों किया है? क्योंकि हिटलर के अत्याचार और तानाशाह से वहाँ के नागरिक परिचित थे, इसलिए जब उन्होंने संविधान लिखा तो अधिकार को उन्होंने पहले भाग के रूप में लिखा। भारत में भी शोषण और अत्याचार और भेदभाव बहुत हुए हैं, इसलिए भारत ने भी अपने संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया है। तो जैसा देश होता है, उसकी परिस्थिति होती है, उसी के अनुसार देश के संविधान का निर्माण किया जाता है। कुछ प्रमुख बिंदु हम देखते हैं। संविधान का अर्थ, संविधान ऐसे निश्चित नियमों का संग्रह होता है जिसमें सरकार की कार्यप्रणाली प्रतिपादित होती है और जिनके द्वारा उसका संचालन होता है। संविधान का महत्व और आवश्यकता, संविधान राज्य की आत्मा होती है। संविधान का महत्व यह है कि यह शासन के विभिन्न अंगों तथा राज्य व नागरिकों के बीच संबंधों को निर्धारित करता है। संविधान के बिना राज्य बिना नींव के भवन के समान होगा।
आदर्श संविधान के लक्षण संक्षिप्त होने चाहिए, स्पष्ट व निश्चित होने चाहिए, व्यापक होने चाहिए, मौलिक अधिकारों की घोषणा होनी चाहिए, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, परिवर्तनशील होना चाहिए, आपातकालीन व्यवस्था होनी चाहिए और देश की परिस्थिति के अनुकूल होनी चाहिए। संविधान का वर्गीकरण या प्रकार, वर्तमान समय में संविधान को हमने बहुत सारे आधार पर वर्गीकृत किया है। उत्पत्ति के आधार पर विकसित और निर्मित संविधान, प्रथाओं और कानून के अनुपात के आधार पर भी हमने दो प्रकार में विभाजित किया है, लिखित संविधान और अलिखित संविधान। परिवर्तनशीलता के आधार पर भी दो प्रकार है, लचीला संविधान और कठोर संविधान। हमने संविधान को जाना, समझा, पढ़ा। अब हम देखते हैं कि इसमें किस प्रकार से प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहले प्रश्नों के प्रकार को देखेंगे। कुछ लघुत्तरीय प्रश्न होते हैं जिसके उत्तर आपको सीमित देने होते हैं। कुछ दीर्घोत्तरीय प्रश्न होते हैं जिसको आपको थोड़ा व्यापक रूप से उसका उत्तर देना होता है। कई प्रश्न ऐसे होते हैं जिसमें दो प्रश्न छुपे होते हैं, तो इसका जो उत्तर है आप पैराग्राफ चेंज करके भी आप लिख सकते हैं। तो देखते हैं प्रश्न, किसी देश के लिए संविधान में शक्तियों और जिम्मेदारियों का साफ-साफ निर्धारण क्यों जरूरी है? इस तरह का निर्धारण ना हो तो क्या होगा? तो संविधान में शक्तियों का निर्धारण करना जरूरी है। शक्तियों का निर्धारण करेंगे तभी पता चलेगा कि कौन सा अंग या सरकार किस प्रकार से कार्य करेगी। अगर शक्तियों का और जिम्मेदारियों का निर्धारण ना करें तो एक दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप होने लगेगा। अगर निर्धारण ना हो सके तो वही है, एक दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप होगा, जिससे सामाजिक व्यवस्था, देश की व्यवस्था बिगड़ सकती है। इसलिए शक्तियों का विभाजन होना जरूरी है। अगला प्रश्न, शासकों की सीमा का निर्धारण करना संविधान के लिए क्यों जरूरी है? क्या कोई ऐसा भी संविधान हो सकता है जो नागरिकों को कोई अधिकार ना दे? सरकार या शासक, अगर हम उसकी शक्ति पर सीमा ना लगाएँ तो वो निरंकुश हो सकता है। जैसे इसके कई सारे उदाहरण हम देख सकते हैं। ब्रिटेन में राजतंत्र हुआ करता था, राजा निरंकुश हुआ करता था, इसलिए वहां की जनता को उसका विद्रोह करना पड़ा। रूस में जार का जो शासन था, शासक के पास असीमित शक्ति थी और वो निरंकुश था, तो वहां की जनता ने भी जार का विरोध किया और उसके पूरे खानदान को ही समाप्त कर दिया गया।
तो जहाँ कहीं भी जो शासक है उसके पास असीमित शक्ति होती है तो वो निरंकुश होता है और वो अत्याचार करना शुरू कर देता है। इसलिए शासक पर सीमा लगानी आवश्यक होती है। कोई भी विश्व में ऐसा कोई संविधान नहीं है संभवतः जिन्होंने अपने नागरिकों को, को कोई अधिकार ना दिया हो। लगभग सभी देशों ने अपने नागरिकों को किसी न किसी रूप में अधिकार जरूर दिए हैं। प्रश्न, जब जापान का संविधान बना तब दूसरे विश्व युद्ध में पराजित होने के बाद जापान अमेरिकी सेना के कब्जे में था। जापान के संविधान में ऐसा कोई प्रावधान होना असंभव था जो अमेरिकी सेना को पसंद ना हो। ये गलत है। जापान है, उनके पास अपना संविधान होना चाहिए, अपने संविधान के अनुसार ही उनको शासन करना चाहिए। क्या आपको लगता है कि संविधान को इस तरह बनाने में कोई कठिनाई है? नहीं, कोई कठिनाई नहीं हो सकती है। भारत में संविधान बनाने का अनुभव किस तरह इससे अलग है। भारत एक स्वतंत्र देश है और जैसा चाहे अपने देश के लिए संविधान वो बना सकता है।
भारतीय संविधान निर्माताओं ने अन्य देशों के संविधानों को पढ़ा और जो भी विशेषता उन्हें नजर आई, उन विशेषताओं को भारत के संविधान में शामिल किया। तो आइए हम भारत के संविधान के कुछ स्रोत हैं उसको हम देखते हैं। जैसे भारत शासन अधिनियम 1935, इनसे संघात्मक व्यवस्था, राज्यपाल का पद, न्यायपालिका, लोक सेवा आयोग, आपातकाल उपबंध और प्रशासनिक व्यवस्था, ये हमने भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया है। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से हमने अनुसूची, 12 अनुसूची जो है हमारे पास, तो अनुसूची जो है वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। अंतरराज्यीय या अंतरराष्ट्रीय व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता, ये भी ऑस्ट्रेलिया से ही लिया है। संसद का संयुक्त अधिवेशन, दोनों सदन साथ में अधिवेशन होता है, तो वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। कनाडा, कनाडा से हमने संघात्मक शासन में शक्तिशाली केंद्र, संघात्मक शासन में शक्ति का विभाजन होता है पर केंद्र को ज्यादा शक्तिशाली बनाया। अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होंगी।
अमेरिका भी संघात्मक देश है, लेकिन अमेरिका भी संघात्मक देश है, पर वहाँ अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास नहीं, किंतु राज्यों के पास होती हैं, पर भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होती हैं। तो ये विशेषता हमने कनाडा से लिया है। राज्यपाल की राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय का परामर्शदात्री रूप सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, वो राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं। ये हमने कनाडा से लिया है। आयरलैंड आयरलैंड से हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिया। राज्यसभा में 12 सदस्यों का मनोनयन, ये भी हमने आयरलैंड से लिया है। और राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रणाली, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, ये भी हमने आयरलैंड से लिया है। जापान, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये हमने जापान से लिया। रूस, मौलिक कर्तव्य, प्रस्तावना में जो आदर्श है सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की, ये भी हमने रूस से लिया है। यूके या ब्रिटेन, ब्रिटेन से संसदात्मक शासन, विधि का शासन, संसदीय प्रक्रिया, एकहरी नागरिकता। भारत संघात्मक देश है और संघात्मक देश में दो प्रकार की नागरिकता होती है, पर भारत संघात्मक होते हुए भी एकहरी नागरिकता को अपनाया है, जो उसने ब्रिटेन से लिया है। मंत्रिमंडल व्यवस्था, संसद के विशेषाधिकार और द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका, ये भी ब्रिटेन से लिया गया है। अमेरिका, अमेरिका से मौलिक अधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायिक पुनर्विलोकन, राष्ट्रपति पर महाभियोग, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने और उपराष्ट्रपति का पद, ये हमने अमेरिका से लिया है। जर्मनी, संकट काल या आपातकाल में मौलिक अधिकार का स्थगन, ये हमने जर्मनी से लिया है। दक्षिण अफ्रीका संविधान में संशोधन और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया। फ्रांस, गणतंत्र और प्रस्तावना में जो आदर्श है, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व, ये हमने फ्रांस से लिया है।